पिसमिल्ला रोम आन्य रहीम, Assalamualaikum वेलकम टू एट्ट्ट लेक्ट्टर अफ क्रीमिनल लौ। आज हम सक्शन 99 से 105 को डिस्कस करेंगे। सक्शन 99, When there is no right of private defense No right of private defense if the act does not cause apprehension of death, grievous hurt and done by or attempted by public servant or on the direction of public servant, acting in good faith under color of his office. इससे मुराद ये है किसी भी शथ को Private Defence का हाक हासिल नहीं है अगर जिससे उसको मौत का ख़द्शा नहीं है या शदीद नुकसान का, शदीद चोट का ख़द्शा नहीं है और वो एक्ड også है वो किया है या उस एक्ड को करने की कोशिश किया है किसी Public Servenعت ने या Public Servenعت के कहने पर किसी और शक्स ने उस काम को करने की कोशिश किया और कौन सा काम है, कैसे काम है ऐसा काम है जो वो पबलिक सर्वेंट गुड फेथ में कर रहा है और अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करते भी कर रहा है असान अलफाज में यह है कि जिस वक्त कोई पबलिक सर्वेंट खुद कोई काम करे या उसके कहने पर कोई और काम करे यानि कि उसकी अथौरिटी से उसकी अजाज़त से और वो काम ऐसा हो वो एक्ट ऐसा हो जिससे आपको मौत का खतरा या गरीवियस हर्ट का खतरा ना हो तो आप अपना राइट अफ प्राइवेट डिफेंस इस्तमाल नहीं कर सकते हाँ याद रहे कि वो काम गुड फेथ में ह होना चाहिए और अंडर कलर अफ इस आफिस आफिस यानि कि वो अपनी डूटी को परफॉर्म करते हैं वेकार रहो एक्स्टेंट ऑफ अविलेबल राइट अफ डिफेंस राइट अफ प्राइवेट डिफेंस एक्स्टेंट तो इन्फिलिक्शन ऑफ हार्म डैट इस नेसे इस से मुराद यह है कि दूसरे शक्स को हमला आवर को आप सिर्फ उतना नुकसान पहुंचाएं जितना जरूरी है यह नहीं कि एक शक्स ने लकडी का डंडा उठाया हुए आप जादस जादस उसको पतली सी सोटी है चोट लग जाएगी तो आप यह नहीं कि उसका जो है जान से ही मार डालें ऐसा नहीं है या कोई शक्स आपको थपड मारता तो आप बदले में उसका सर फाड़ दें इस तरह नहीं है ठीक है जितना जरूरी है बस उतना इस्तामाल करें फिर सेक्शन हंडर्ड वेन राइट अफ प्राइवेट डिफेंस अफ बोडी एक्स्टें खाय की हैं देखते हैं इनको बारी बारी इफ देर इस एप्रिहेंशन अफ डेथ अगर मौत का खतरा हो तो भी आप हमलावर को मार सकते हैं जान से नंबर दो यहाप को शदीद चोट का ग्रीवियस हर्ट शदीद मजरूबी चोट का नुकसा जो है वो खद्शा हो यानि ए यानि शदीद नुकसान पहुंचने का खद्शा है तो ऐसी सूरत में आप जो है वो उसकी डेथ कॉस कर सकते हैं फिर उसके बाद इंटेंशन ऑफ रेप करने की कोशिश करता है या नियत रखता है तो ऐसी सूरत में भी आप उसको मौत के घाट उतार सकते हैं फिर इंटें या abduct करने की कोशिश करता है आगे sections में आएगा कि kidnapping और abduction में क्या फार्क है लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर समझने के लिए आप इसको अगवाई समझे फिर आखरी condition यहाँ कि ऐसी नियत हो intention हो हमला आवर की कि वो आपको wrongful confinement में रखेगा और किस तरह से रखेगा कि आपको unable कर देगा इस बात से कि आप किसी भी public authority को से राप्ता कर सके ताकि वो आपको वहाँ से छुडवा सके यानि कि आपको hub से बे जामें ऐसे तरीके से रखने की कोशिश जिससे आपका बाहरी दुनिया से राप्ता और अल्ला के बिलकुल कट जाए तो ऐसी सूरत में आप हमला आवर को मौत के घाट उतार सकते हैं Section 101 When such right extends to causing any harm other than death Private defense against body का right किस वक्त استعمال करते वे आप हमला आवर को नुकसान पहुचा सकते हैं लेकिन मौत के घाट उतारे बगहर If the offense is other than the offenses mentioned in section 100 के पिछले section में सैयन के section 100 में जितने offensive law ने बताए हैं उनके इलावा अगर कोई और offense है body against आपका right जो है body against private defense का यहां तक नहीं जाता है कि आप हमला आवर को मौत के घाट उतार दे हां उसके इलावा जितना आपको लगता है जितना जरूरी है उतना आप अपना private defense का हक इस्तमाल कर सकते हैं वह example दुबारा दूँगा कि इसका यह मतलब नहीं है कि एक शक्स अगर आपको थपड मारता तो आप बदले में उसे गोली दे मारें सेक्शन 102 commencement and continuous of right of private defense of the body यह सेक्शन हमें यह बताता है कि right of private defense of body शुरू कब होता है और कब तक जारी रहता है यानि आपके पास यह हक आता किस वक्त है और कितनी देर तक यह हक आपके पास काहिम है कि आप अपनी body के against जो private defense का इक्तियार वो इस्तमाल कर सके तो law यह कहता है कि जिस वक्त खतरा शुरू होता है जैसे खतरा शुरू होता है यानि apprehension of danger स्टार्ट होती है उसी वक्त यह right भी स्टार्ट हो जाता है और कब तक जारी रहता है जब तक खतरा आपके सर पर मंडलाता रहता है तब तक यह इखतियार भी आपके पास है section 103 when right of private defense of property extends to causing death यहाँ पर याद रहे section 103 जो हमें यह बता रहा है कि property के against जो private defense है उसका right किस वक्त तक इतना बढ़ जाता है कि आप हमला आवर को मोत के घाट उतार सके तो the right of private defense of property extends to causing death of the wrongdoer if law हमें यह कह रहा है कि आप wrongdoer को मोत के घाट उतार सकते हैं किस वक्त अपनी property का defense करते हैं अगर मुदर्जा जेल situations में से कोई एक भी situation हो जाती है तो number one robbery है अगर वो robbery करने की नियत से आया याद रहे हैं यहाँ पर अभी सिर्फ ये अलफाज आप समझें आगे चल कर इंशाला हम अगले sections में discuss करेंगे कि robbery क्या होती है डिकेटी क्या होती है theft क्या होता है mischief क्या होता है यह सारी terms आगे आएंगी house breaking किसे कहते है house breaking by night क्या होती है वगेरा वगेरा तो पहले point किया है कि अगर robbery की नियत से आता है या house breaking by night रात के वक्त घर में गुसने की नियत से आता है या mischief by fire committed on any building यानि कि किसी भी building को tent को vessel को आग लगाने की कोशिश करता और वो कौन सी किस किसम की building है tent है vessel है वो इस किसम की है जनाब कि वो इनसानों के रहाइश के लिए इस्तमाल होती है या वो कोई ऐसी जगह है जहां पर कोई property रखी गई है उसकी कस्टड़ी के लिए जैसे गुदाम बगेरा होते है अच्छा यहां पर आपको vessel के बारे में भी बताते चलें वैसे तो शुरू में हमने discuss कर लिया है लेकिन remind कर वा देते है कि vessel से मुराद कोई ऐसी transport है जो पानी के जरिये इनसानों को या property को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के काम आती है फिर अगली चीज़ है कि theft है theft करने की कोशिश करता है वो हमलावर या mischief और house trespass करता है ऐसे तरीके से कि आपको ये लग रहा है कि इसके साथ साथ ये लाजमी तोर पर या तो मुझे मौत के घाट उतार देगा या फिर मुझे शदीद नुकसान पहुँचाएगा शदीद नुकसान जैसे मैंने पहले example दी कि कुलहाडी से आपके मतलब बाजवी कार्ट देता है ठीक है या आपके टांग कार्ट देता है तो ये शदीद नुकसान है तो ऐसी सूरत में भी आप हमलावर को मौत के घाट उतार सकते हैं section 104 when such right of private defense of property extends to causing any harm other than death ये section हमें ये बताता है कि हमला आवर को आप मौत के इलावा किसी और सजा कैसे दे सकते हैं ठीक है कि अपनी property को defend करते हुए तो वो यही बात है कि जो पिछले section में चीज़ें बयान की गई है अगर उनके इलावा कोई situation है तो फिर जरूरी नहीं है कि आप हमला आवर को जो है वो मौत के घाट उतारें या उसको जो है आप शदीद नुकसान पहुचाए basically law ये कहता है कि जितनी जरूरत हो उतना ही आप अपना right जो है वो इस्तामाल करें खामखा जो है वो आप इस चीज़ का नजाएज फाइदा ना उठाएं section 105 यह हमें ये बताता है कि private defense of property का right शुरू कब होता है और कब तक जारी रहता है वो ही बात है कि जिस वक्त खतरा शुरू होता है property के against तो आपके पास right भी शुरू हो जाता है private defense का और जब तक वो खतरा मंडलाता रहता है तब तक वो right भी आपके पास मौजूद रहता है तो जनाब उमीद करते हैं कि इस वीडियो में हम ये कुछ sections आप तक पहुँचाने में काम्याब रहे होंगे और आपको ये concept समझ आ गए होंगे इसके बावजूद भी अगर कोई question हो तो आप हमें email करें और हमारे facebook page को like करना न भूलें वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको भी like कर दिया करें चैनल को भी subscribe कर लें दोस्तों के साथ share करें वीडियो को उनसे भी channel को subscribe करवाएं ताकि उनका भी फायदा हो हमारे से जुड़े रहने का शुक्रिया अल्ला हाफिस